पार्टी का अध्यक्ष त्यागपत्र देता है और पूरी पार्टी ज्यों की त्यों चलती रहती है, जबकि उस त्यागपत्र की भाषा को अगर आप पढ़ें तो मैं समझता हूं उसमें बहुत सीधा संकेत है कि मैं अपनी जिम्मेदारी लेता हूं पार्टी अध्यक्ष के नाते, इसलिए ले रहा हूं कि फिर मुझे दूसरे को अकाउंटेबल करने का हक नहीं है। पहले अगर मैं ही नहीं करता हूं, मैं समझता हूं इसका संकेत साफ था। वर्किंग कमेटी तो नहीं खत्म हो सकती थी, वो पार्टी के संविधान की बात है, लेकिन जो लोग इन जिम्मेदारियों की जगहों पर हैं उनको इसका पालन करना चाहिए था। ये नहीं हुआ। यही नहीं, नए Congress अध्यक्ष का चयन कौन कर रहा है, थोड़ा ध्यान देने की जरूरत है। जहां तक मैं Congress के संविधान और उसकी भावना को जानता हूं, आज की तारीख में इस क्षण जब हम बैठे बात कर रहे हैं तो अध्यक्ष राहुल गांधी ही हैं, और शायद उसी आधार पर बीच में कुछ नियुक्तियां भी हुई हैं, बिना अध्यक्ष के नहीं होती, क्योंकि उनके त्यागपत्र को आप कह रहे हैं कि आप पुनर्विचार करिए, इसका मतलब है वो अध्यक्ष हैं। तो अगर वो अध्यक्ष हैं तो अध्यक्ष का चुनाव किस आधार पर हो रहा है, कौन कर रहा है, कैसे बनाएंगे? कार्य समिति में चर्चा हुई क्या? नहीं हुई।